इस बार रिवायत तोड़ने और हिमाचल प्रदेश में इस बार भारतीय जनता पार्टी ने रिवायत तोड़ने और दूसरी पारी लगातार खेलने की नीयत से विधानसभा चुनाव लड़ा है। कितनी उम्मीद है करने के लिए मेरे साथ जो भारतीय जनता पार्टी हिमाचल प्रदेश के अध्यक्ष हैं वो मेरे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद धन्यवाद।
कितनी उम्मीद लग रही है, अभी काउंटिंग शुरू हुई है
पूरी उम्मीद है, अभी काउंटिंग शुरू हुई है और जो शुरुआती रुझान देख रहा हूँ तो उसमें भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है। जो चैनल दिखा रहे हैं कि तीस सीटों के ऊपर जो रुझान आए हैं उसमें सत्रह सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी आगे है।
लेकिन
और अभी उन्नीस सोलह जो मैं सामने आंकड़ा देख रहा हूँ, आज तक पे दिखा रहे हैं तो उन्नीस सोलह का जो आंकड़ा है।
निश्चित तौर पर खून जो है वो बढ़ रहा होगा, लेकिन आपको क्या लगता है कितनी सीटें जो हैं, कितनी सीटों के साथ सरकार बना पाएंगे?
देखिए, हम आ, मैं कहना चाहूँगा कि लगभग चालीस सीटें, थर्टी नाइन प्लस सीटें हम जीतने वाले हैं और पूर्ण बहुमत के साथ हम सरकार बनाएंगे।
ऐसी उम्मीद क्यों है सर आपको? कौन से ऐसे काम थे सरकार ने जो जिनको लगता है जिनके पक्ष में आपको वोट दिया है जनता ने?
और देखिए, हिमाचल प्रदेश में पाँच सालों के दौरान जिस प्रकार से डबल इंजन की सरकार ने काम किया है, निश्चित रूप से जनता ने उसके ऊपर मोहर लगाई है। माननीय मोदी जी, माननीय जय जयराम ठाकुर जी, दोनों सरकारों ने बहुत अच्छे ढंग से हिमाचल प्रदेश का विकास किया है और जनता इस बात को समझती है, इस बात को जानती है। हिमाचल प्रदेश की जनता बहुत जागरूक है और उनको ये भी बात तय है कि आने वाला समय भी भारतीय जनता पार्टी का है, अर्थात फिर से केंद्र में भाजपा की सरकार विराजमान होगी तो प्रदेश में भी भाजपा की सरकार विराजमान हो, ताकि डबल इंजन की सरकार और अधिक विकास हिमाचल प्रदेश का कर सके।
लेकिन आ, कहा जा रहा है कि कांटे की टक्कर congress के साथ बनी हुई है आपकी, क्या लगता है कि रिवायत इस बार कायम रहेगी?
देखिए, कांटे की टक्कर की जहां तक बात है, हिमाचल प्रदेश में एक ट्रेंड रहा है, एक बार भाजपा एक बार congress, और कहीं ना कहीं ये लंबे समय से चला आ रहा है। तो इसलिए मैं समझता हूं कि ऐसा लगता है कि कांटे की टक्कर रहने वाली है, लेकिन आ, मैं ऐसा नहीं समझता। भारतीय जनता पार्टी पूरे दम के साथ लगी है और जीत हासिल करेगी।
लेकिन चर्चा है कि congress ने ट्रंप कार्ड खेला है ओल्ड पेंशन स्कीम वाला, वो कहीं ना कहीं नुकसान दे सकता है भारतीय जनता पार्टी और congress को फायदा पहुंचा सकता है।
हाँ देखिए, अगर congress पार्टी के पास अगर कोई मुद्दा उन्होंने बनाने की कोशिश की तो केवल और केवल ओपीएस को लेकर, और मैं समझता हूँ उसका नुकसान हो सकता है। अदरवाइज इसके अलावा इन पाँच वर्षों में congress के पास कोई भी मुद्दा भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ नहीं था।
और अगर कहीं नुकसान होता है तो ओपीएस का नुकसान हो सकता है, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ, क्योंकि यहाँ का जो एम्प्लॉय है, यहाँ का जो कर्मचारी है, वो बहुत जागरूक है, वो भी समझता है कि भला कहाँ है और कौन इस इस बात को भी, इसका, इस काम को भी कौन पूरा कर सकता है, तो ये भारतीय जनता पार्टी ही कर सकती है। इसलिए मैं नहीं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा नुकसान ओपीएस का भी हुआ होगा।
लेकिन नुकसान की आपने बात मानी है कि नुकसान हो सकता है, क्या ये नुकसान इतना बड़ा होगा कि सत्ता से बाहर हो सकती है भारतीय?
नहीं, मैं ऐसा नहीं मानता, ऐसा नहीं मानता। और हम जो रुझान भी देख रहे हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी स्टार्टिंग से ही बढ़त बनाए हुए हैं और अभी तो फर्स्ट दौर आने वाला है, लेकिन हम देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी अपने पहले चरण से ही लीड में होगी।
लेकिन आपकी चिंता सर ये भी है कि आपके बागी जो हैं वो सबसे ज़्यादा संख्या में भाजपा के भागी बागी जो हैं इस बार मैदान में थे, क्या लगता नहीं कि नुकसान कोई होगा?
ये बात सही है कि बहुत सारे लोगों ने इस बार इंडिपेंडेंटली चुनाव लड़ा है, लेकिन उसका कोई बहुत ज़्यादा नुकसान हमको होगा, क्योंकि एक मजबूत संगठन भारतीय जनता पार्टी का हिमाचल प्रदेश में है। और हाँ, कुछ सीटें हैं जहाँ पर कि इंडिपेंडेंट जीतेंगे, जीत सकते हैं, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी अपने दम के ऊपर सत्ता में आएगी और कोई बहुत ज़्यादा नुकसान उसका हमको होगा ऐसा मैं नहीं समझता।
दिल्ली के बाद पंजाब में पंजाब में जिस तरह से प्रचंड बहुमत मिला है आम आदमी पार्टी को, उसके बाद क्योंकि हिमाचल जो है पंजाब का पड़ोसी राज्य है, आपको लगता है कि आम आदमी पार्टी ने यहाँ पे जो चुनाव लड़ा है अपनी उपस्थिति दर्ज करा पाएगी, क्योंकि दावा उनकी तरफ से भी सरकार बनाने का किया जा रहा है?
नहीं, आम आदमी पार्टी का हिमाचल प्रदेश में कोई अस्तित्व नहीं है। उन्होंने प्रयास किया था, लेकिन पहाड़ों पर चढ़ पाए उससे पहले ही आम आदमी पार्टी हाँफ गई और उन्होंने मुझे लगता है छोड़ दिया हिमाचल प्रदेश को। यहाँ पर किसी प्रकार की चुनौती आम आदमी पार्टी से नहीं है। मुकाबला अगर है तो BJP और congress के बीच में ही।
आम आदमी पार्टी को आपने यहाँ पे बिल्कुल ही ज़ीरो गिना है, लेकिन नुकसान पहुँचाने वाली हो सकती है, आपको होगी या फिर congress को होगी?
मुझे नहीं लगता कि उनका नुकसान कोई होने वाला है। आ, मैं ये समझता हूँ कि आ, अगर नुकसान कहीं होगा तो congress पार्टी को उसका नुकसान हो सकता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को मैं नहीं समझता कि किस प्रकार का नुकसान होने वाला है। वैसे हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी का ना तो ना संगठन है और ना किसी प्रकार का उनका यहाँ पर अस्तित्व अभी है, तो इसलिए कोई बहुत बड़ा उलटफेर कर पाएंगे ऐसा मैं नहीं समझता।
हमने माना है कि बहुत सारे निर्दलीय जो हैं वो चुनाव जीत सकते हैं, तो ऐसे में क्या यदि नेक टू नेक फाइट रहती है congress और भारतीय जनता पार्टी की, तो सरकार जो है वो भाजपा ही बनाएगी, ये दावा कर सकते हैं क्या निर्दलियों के सिर पे या फिर उनका सहारा लेके किसी तरह से?
देखिए, ये तो नतीजे आने के बाद हम देखेंगे, लेकिन बाकी तो परिस्थिति के अनुसार जो भी आवश्यकता होगी वो किया जाएगा और भारतीय जनता पार्टी सरकार बनेगी।
कश्यप साहब, काफ़ी उम्मीद है आपको, रिपीट करेंगे यदि आप सत्ता में वापसी सत्ता में जो है दूसरी पारी खेलेंगे तो सबसे बड़ा तोहफा जो है वो जनता को क्या देंगे अगर सरकार नहीं बनती है तो?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने पिछले पाँच वर्षों में मैं समझता हूं हिमाचल प्रदेश में अथाह विकास किया है और प्रदेश की जनता इस बात को मानती है, वो चाहे BJP के लोग हैं, congress के लोग हैं या किसी अन्य दल के लोग हैं, सभी इस बात को मानते हैं कि हिमाचल प्रदेश में इन पाँच सालों में विकास की एक नई गाथा लिखी गई है और आने वाले समय में और तेज गति से विकास हम हिमाचल प्रदेश को करेंगे और हिमाचल प्रदेश देश का अग्रणी राज्य बने, उस दिशा में हम आगे बढ़ेंगे।
जैसे आपने कहा कि congress सरकार नहीं बना पाएगी, आपको कहाँ लगता है कि congress को कहाँ नुकसान, किस मुद्दे पर नुकसान हुआ होगा?
देखिए, जिस प्रकार से जो अंदरूनी लड़ाई congress पार्टी में रही है पिछले पाँच वर्षों से हमने देखा है, और आज उनके पास कोई एक जिसको हम कह सकते हैं मजबूत नेतृत्व नहीं है, उनके पास नेतृत्व का अभाव है। श्री वीरभद्र जी के जाने के बाद कोई भी ऐसा सर्वमान्य नेता आज congress पार्टी के पास नहीं है जिसके बैनर तले वो लोग आगे बढ़ सके आपस में इनफाइटिंग, और उसका नतीजा यह है कि आज congress पार्टी जो है हिमाचल प्रदेश में छिन्न भिन्न है। दूसरा जो हम पूरे देश भर में देख रहे हैं, जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की ओर लोगों का रुझान बढ़ा है और congress पार्टी सिमट गई है, आज केवल दो राज्यों में बाकी बची है, तो हिमाचल प्रदेश में भी उसी प्रकार से हम जो है इस बार रिवाज बदलने वाले हैं, फिर से सरकार को बनाने वाले हैं और हिमाचल प्रदेश में भी congress का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो सुरेश कश्यप जी हमारे साथ थे और उम्मीद जता रहे हैं कि इस बार भी जो भारतीय जनता पार्टी है वो सत्ता में आने वाली है। हालांकि इन्होंने माना है कि जो ओल्ड पेंशन स्कीम है उसका नुकसान हो सकता है और इन्होंने ये भी माना है कि निर्दलीय भी कई उम्मीदवार जो हैं इस चुनाव में जीत कर आ सकते हैं। फिलहाल देखना होगा कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ताओं की उम्मीद कितना पूरा हो पाएगी। यह आज दोपहर तक तस्वीर जो है लगभग साफ हो जाएगी। कैमरामैन अनिल के साथ कुलवीर दीवान, Dainik Savera TV, शिमला।